Hello viewers, welcome to Eha National. Siddaramaiah को ही कांग्रेस ने क्यों बनाया सीएम? dk shivakumar कैसे छूट गए पीछे? आइए इस बातों को पांच बड़े कारणों में जानते हैं। सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि आखिर जिस चेहरे को आगे करके कांग्रेस ने पूरा चुनाव लड़ा, उसे सीएम क्यों नहीं बनाया? siddaramaiah को कर्नाटक का मुख्यमंत्री बनाने की क्या वजह हो सकती है? आखिर कैसे dk shivakumar पर siddaramaiah भारी पड़ गए? आइए जानते हैं। तो सबसे पहली बात, siddaramaiah को मिला ज्यादातर विधायकों का साथ। इस चुनाव में कांग्रेस ने 135 सीटों पर जीत हासिल की है। बताया जाता है कि विधायक दल की बैठक में 95 विधायकों ने खुलकर siddaramaiah का नाम लिया, मतलब विधायक siddaramaiah को ही मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं। ऐसे में अगर कांग्रेस ने siddaramaiah की जगह dk shivakumar को मुख्यमंत्री बना दिया होता तो संभव है कि आगे चलकर siddaramaiah बगावत कर सकते थे। अब दूसरी बात, dk shivakumar पर मुकदमों की मुसीबत है। दूसरा सबसे बड़ा कारण dk shivakumar पर चल रहे मुकदमे हैं। कांग्रेस के लिए सबसे बड़ी चिंता यही रही है कि dk shivakumar के खिलाफ कई मामले दर्ज किए गए हैं। इस बीच कर्नाटक के डीजीपी को ही सीबीआई का नया डायरेक्टर भी बना दिया गया है। कहा जाता है कि सीबीआई के नए डायरेक्टर dk shivakumar को करीब से जानते हैं, दोनों के बीच बिल्कुल नहीं बनती है। ऐसे में कांग्रेस को लगा कि अगर dk shivakumar को सीएम बना दिया जाता है तो सीबीआई उनकी पूरी पुरानी फाइलों को खोल देंगी, जिसका नुकसान सरकार को उठाना पड़ सकता है। अब तीसरी बात है कि पिछड़े वर्ग में siddaramaiah की मजबूत पैठ है। यह सबसे बड़ा कारण है। siddaramaiah की पकड़ हर तबके में काफी अच्छी है, खासतौर पर दलित और पिछड़े और मुसलमानों के बीच वह काफी लोकप्रिय है। ऐसे में अगर siddaramaiah को कांग्रेस मुख्यमंत्री नहीं बनाया जाता है तो संभव है कि वह पार्टी के खिलाफ हो जाएंगे। ऐसी स्थिति में कांग्रेस के हाथों से दलित, पिछड़े वर्ग और अल्पसंख्यक वर्ग का एक बड़ा वोट का बैंक खिसक जा सकता था। अब चौथी बात, लोकसभा चुनाव पर फोकस। 2013 और फिर 2018 में सरकार बनाने के बावजूद लोकसभा चुनाव में कांग्रेस का परफॉर्मेंस ठीक नहीं था। ऐसे में इस बार पार्टी को रिस्क लेना नहीं चाहती थी। siddaramaiah को पार्टी और सरकार दोनों ही चलाने का अनुभव है। कर्नाटक में लोकसभा की 28 सीटें हैं, जिसमें से 2019 में कांग्रेस को सिर्फ एक सीट मिली थी। खुद कांग्रेस अध्यक्ष mallikarjun kharge भी गुलबर्गा से चुनाव हार गए थे। ऐसे में अब जब फिर से सूबे के सरकार बन चुके हैं तो कांग्रेस ने इस बार ज्यादा से ज्यादा लोकसभा की सीटें जीतना का लक्ष्य बना दिया था। इसके लिए पार्टी हाईकमान को siddaramaiah का चेहरा ज्यादा मजबूत दिखाई दे रहा था। अब पांचवी बात, siddaramaiah का अहिंदा फॉर्मूला। siddaramaiah लंबे समय से अल्पसंख्यक, पिछड़ा वर्ग और दलित वर्ग फॉर्मूला पर काम कर रहे हैं। अहिंदा समीकरण के तहत siddaramaiah ने फोकस राज्य में 61% आबादी है। 2004 से ही वह इस फॉर्मूले पर काम कर रहे हैं और काफी हद तक ये सफल भी रहा है। ये ऐसा फॉर्मूला है जिसमें अल्पसंख्यक, दलित, पिछड़ा वर्ग के वोटर्स को एक साथ लाया जा सकता है। कर्नाटक में दलित, आदिवासी और मुसलमान की आबादी 39% है, जबकि siddaramaiah की कुर्बा जाति में आबादी का 7% आसपास है।
2009 के बाद कांग्रेस कर्नाटक में इसी समीकरण के सहारे से राज्य की राजनीति मजबूत पैठ बनाई हुई थी। यही कारण है कि कांग्रेस इसे कमजोर नहीं करना चाहती। तो ये थी वो कुछ पांच बड़ी कारण जिसके कारण siddaramaiah को ही कर्नाटक का सीएम बनाया जा रहा है। तो ऐसे कुछ अपडेट्स और जानते रहने के लिए देखते रहिए Eha National और हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें।